वेलकम टु न्यू लेस्टन इस लेस्टन में मैं आपसे बात करूँगा कि जब आप Google Ads रन कर रहे हो तो उसको A-B टेस्ट करने का कैसे आपको A-B टेस्टिंग करनी चाहिए जब भी आप Google Ads रन कर रहे हो राइट I'm sure आपको अभी तक पता है कि A-B टेस्टिंग क्या होती है मैं पहले कई बार बाकी courses में भी बात कर चुका हूँ about A-B टेस्टिंग so A-B टेस्टिंग is basically आप दो चीजों को एक दूसरे के against टेस्ट कर रहे हो हाना so that is A-B टेस्टिंग so अब Google Ads आप रन कर रहे हो तो क्या क्या चीज़ें हैं जो की आप टेस्ट कर सकते हो और वो टेस्ट आपको कैसे करना है इसके बारे में बात कर रहे है तो सबसे पहले आप क्या टेस्ट कर सकते हो Google Ads के अंदर नंबर वन तेंग जो की टेस्ट करना ज़रूरी है वो है की वर्ट्स ठीक है जी की वर्ट्स आप Ad Groups बनाओ जैसे मैंने आपको बताया था About SKAG SKAG is Single Keywords Ad Group ठीक है तो आप अलग-अलग Ad Groups बनाओ हर Ad Group में आप एक एक की वर्ट लो and then test की कौन सा की वर्ट अच्छे रिजल्ट्स दे रहा है and कौन सा की वर्ट उतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं दे रहा है ठीक है तो सबसे पहले आपको test करने है keywords दूसरी चीज़ जो आपको test करने है वो test करना है आपको lending pages राइड अब keywords test करने बहुत जरूरी है बट keywords के साथ-साथ lending pages की testing भी बहुत ज़्यादा जरूरी है यह test करना जरूरी है कि कौन सा lending page ज्यादा अच्छा result दे रहा है कौन सा lending page उतना अच्छा result नहीं दे रहा है ठीक है तो lending pages की testing is very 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 important सो आप दो अलग-अलग lending pages बनाएगे और इस वाले lending page की आपने headline कुछ और रखी है और दूसरे वाले की headline कुछ और रखी है and then आप test करो कि कौन सा lending page बेटर काम कर रहा है अब यहाँ एक चीज बहुत ज़रूरी है कि आप एक ही चीज में change करो रहा है जैसे मैं यहाँ पर बस headline change कर रहा हूं सो मैं यहाँ की headline को test कर रहा हूं against this headline अगर मैं बड़ी सारी चीजे चेंज कर दूँगा तो वह हो जाएगी multivariant testing और multivariant testing के case में मुझे यह पता नहीं चलेगा कि कौन से element के change की वजह से मेरे वेब पेज पर या मेरे conversion पर impact आया है तो make sure कि आप एक चीज चेंज कर रहे हो और देन आप उस चीज को compare कर रहे हो कि क्या उस चीज के change से क्या impact आ रहा है ठीक है तीसरी चीज जो आप test कर सकते हो वह आप test कर सकते हो अपने add की copy जो भी आप add word पे add बनाओगे उसमें आप again keyword लोगे देन आप उसकी headline लेखोगे and description लेखोगे तो आप दो अलग-अलग add copy बनाओ and then test की कौन सी add copy आपके product के लिए आपके service के लिए ज्यादा अच्छे result दे लिए तो आप add copy को test कर सकते हो again add copy testing बहुत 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 ज़्यादा जरूरी है ताकि आपको यह पता चले कि कौन सी add copy कितने अच्छे तरीके से काम कर रही है तो पहली चीज़ जो आप test कर सकते हो keywords test कर सकते हो then you can test landing pages then you can test add copy और एक और चीज़े जो आप test कर सकते हैं यह वाला test थोड़ा से expensive है बट आप कर सकते हो और वो है bid right bidding type basically not bid bidding type so जैसे हमने बात की थी कि most of the times आपको बस एक ही bid run करने है that is manual CPC ठीक है बट आप चाहो तो दूसरे bid को test कर सकते है जैसे मैं basically test करता हूं but again that requires money है तो अगर आप test करोगे तो आपको कुछ पैसे invest करने पढ़ेंगे उसमें आप वो कर सकते हो आप एक में manual CPC चेक करो run करो एक में से you run maximized clicks or maximized conversions and then आप compare कर लो कि कौन सा bidding type ज़्यादा अच्छी performance दे रहा है कौन सा bidding type उतनी अच्छी performance नहीं दे रहा ठीक है यह comparison करके आप जो भी bid type आपको अच्छे results दे रहा है आप उसके साथ stick कर सकते हो सो यह major 4 चीज़े हैं जो कि आप test कर सकते हो again landing pages में जैसे मैंने बताया बहुत सारी चीज़े test कर सकते हो आप एक चीज से start करो और धीरे धीरे आप बागी चीज़ों पर move करो सबसे पहले आपने headline से start की देन आप यहां का video message test कर सकते हो right but एक बार में एक ही चीज़ टेस्ट करो ताकि आप results को सही से you know substantiate कर सबको आपको पता चल जाए कि कौन सा result अच्छी performance दे रहा है कौन सा नहीं दे रहा right and make sure कि आप testing करो believe me on this मैंने बहुत ad accounts देखे हैं बहुत लोगों को देखें marketing campaigns run करते हुए और वो टेस्ट नहीं करते चीज़ों को हना वो बहुत कम testing करते हैं और जितनी आप कम testing करोगे उतने कम chances हैं आपके successful होने के जितनी आप ज्यादा testing करोगे उतने ज्यादा chances हैं आपके successful होने के ठीक है so test a lot and keep testing ठीक है जी that's it from this lesson thank you so much